RACE IAS की करंट खबरों में आप सभी का स्वागत है। हाल ही में घोषित 95 ऑस्कर एकेडमी पुरस्कार अलग अलग कैटेगरी में दो भारतीय फिल्मों को दिया गया।
A dream.
The Oscars, where Hollywood's brightest stars come to shine at the most watched award ceremony in the world.
RRR and Chhello Show are a step closer to Oscar glory.
The nominees for Best Documentary Feature Film, All That Breathes.
This is larger than any of us.
वर्ष 2023 के ऑस्कर अवार्ड के लिए चार भारतीय फिल्में RRR, Chhello Show, All That Breathes और the elephant whispers को नामांकित किया गया था। तो आज का टॉपिक है Oscar awards 2023। Oscar awards 2023 में SS Rajamouli द्वारा निर्देशित दक्षिण भारतीय फिल्म RRR के गाने नाटू नाटू को बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग कैटेगरी में ऑस्कर अवार्ड दिया गया।
Composer M.M. Keeravani lists John Williams as one of his musical influences.
Film RRR song category में ऑस्कर अवार्ड जीतने वाली पहली भारतीय फिल्म है। नाटू नाटू गाने को MM Keeravani ने कंपोज और चंद्र बोस ने लिखा है। कार्तिकी गोंजाल्वेस द्वारा निर्देशित और गुनीत मोंगा द्वारा निर्मित the elephant whispers को सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि ऑस्कर अवार्ड्स में भारतीय फिल्मों की स्थिति कैसी है। वर्ष 2023 तक 5 भारतीय फिल्म हस्तियों को अलग अलग कैटेगरी में इस अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। MM Keeravani वर्ष 2023 में फिल्म RRR के गाने नाटू नाटू हेतु, गुनीत मोंगा वर्ष 2023 में सर्वश्रेष्ठ documentary short film the elephant whispers, Bhanu Athaiya वर्ष 1983 में फिल्म गांधी के लिए बेस्ट कॉस्ट्यूम डिजाइन के लिए यह अवार्ड प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला हैं। सत्यजीत रे वर्ष 1991 में ऑनरेरी लाइफ टाइम अचीवमेंट के ऑस्कर अवार्ड से सम्मानित होने वाले दूसरे भारतीय हैं। रसूल Pookutty वर्ष 2008 में फिल्म स्लम डॉग मिलियनेयर के लिए Oscar award से सम्मानित होने वाले तीसरे भारतीय हैं।
And the Oscar goes to Slumdog Millionaire.
AR Rahman film Slumdog Millionaire के लिए AR Rahman को बेस्ट म्यूजिक कैटेगरी में ऑस्कर अवार्ड से सम्मानित किया गया था। इस फिल्म में AR Rahman ने जय हो गाना गाया था। Gulzar film Slumdog Millionaire के गीत जय हो के गीतकार। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और एक नज़र डालते हैं ऑस्कर अवार्ड्स के बारे में। ऑस्कर एकेडमी पुरस्कार यानी ऑस्कर अवार्ड्स फिल्म जगत का सबसे बड़ा अवार्ड है। यह अवार्ड प्रतिवर्ष Academy of Motion Picture Arts and Sciences Los Angeles America द्वारा दिया जाता है। यह अवार्ड सिनेमा में अपना योगदान देने वाले film director, actor, writer, producer और टेक्नीशियंस को दिया जाता है। सबसे पहले एकेडमी अवार्ड 16 मई 1929 को दिया गया था।
Oscar award Academy Award of Merit के नाम से भी जाना जाता है। इसमें जो ट्रॉफी मिलती है वह मेटल से बनी होती है। इस मूर्ति पर सोने की परत चढ़ी होती है। ऑस्कर ट्रॉफी 34 सेंटीमीटर लंबी होती है और इसका वजन 8.5 पाउंड होता है। इस ट्रॉफी में एक योद्धा की आकृति है जिसे आर्ट डेको में बनाया गया है। यह योद्धा तलवार लेकर 5 तिल्लियों की एक फिल्म रील पर खड़ा है। ये 5 तिल्लियां एक्टर, डायरेक्टर, राइटर, प्रोड्यूसर और टेक्नीशियंस का प्रतिनिधित्व करती हैं। ऑस्कर अवार्ड्स में केवल ट्रॉफी मिलती है, इसमें किसी तरह का कैश प्राइज नहीं दिया जाता है। हालांकि अवार्ड जीतने वाले कलाकार की मार्केट वैल्यू बढ़ जाती है। ऑस्कर विजेता अपनी ट्रॉफी को किसी भी हाल में बेच नहीं सकता है। अगर वह ट्रॉफी बेचना ही चाहता है तो अकेडमी को बेच सकता है, जिसकी कीमत सिर्फ $1 रखी जाती है। यह अवार्ड विजेताओं को 24 अलग अलग कैटेगरी में दिया जाता है। आज इस टॉपिक से रिलेटेड इतना ही। ऐसे ही करंट की वीडियोस के लिए हमारे साथ बने रहें। Please subscribe our YouTube channel and download the RACE IAS app. And information regarding the new patches, please call on the numbers given on the screen. Thank you for watching and have a great day.